Hello everyone, welcome you all to Cognizance IAS. हम इस सीरीज़ में पॉलिटी LaxmiKant के क्वेश्चंस को चैप्टर वाइज डिस्कस करेंगे। So let's start today's discussion. आज हम लोग डिस्कस करेंगे गवर्नर के रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चन होंगे। तो देखिए, गवर्नर के बारे में यानी कि हमारे राज्यपाल के बारे में कुछ कुछ फैक्ट्स हैं जो हम लोग ब्रीफली समझ लेंगे। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में काफ़ी कुछ कंप्लीट किया है, यानी कि हम लोग हम लोगों ने पार्लियामेंट के बारे में या तो आप कहें तो सेंट्रल लेजिस्लेचर के बारे में क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। तो आप प्रीवियस वीडियोस को जाके देख सकते हैं। देन ये हमारा आ जाएगा स्टेट लेजिस्लेचर। इसके रिगार्डिंग हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है वो है गवर्नर के बारे में। तो गवर्नर के बारे में अगर हम लोग ब्रीफली डिस्कस करें तो हम देखेंगे कि ये क्या होते हैं, स्टेट एग्जीक्यूटिव के पार्ट होते हैं। तो स्टेट एग्जीक्यूटिव में कौन-कौन आ जाते हैं? फर्स्ट हमारे आ जाएंगे prime minister, governor, then council of minister भी इसके पार्ट होते हैं, एडवोकेट जनरल भी पार्ट होते हैं एग्जीक्यूटिव के, स्टेट एग्जीक्यूटिव के। और अगर गवर्नर के बारे में हम लोग देखें तो ये केवल और केवल नॉमिनल एग्जीक्यूटिव होते हैं, यानी कि ये रियल एग्जीक्यूटिव नहीं होते हैं। रियल एग्जीक्यूटिव कौन हो जाएंगे हमारे? चीफ मिनिस्टर। तो जैसे कि सेंटर पे होता है प्राइम मिनिस्टर होते हैं real executive and nominal executive होते हैं हमारे प्रेसिडेंट। उसी प्रकार से गवर्नर भी हमारे यहाँ पे नॉमिनल एग्जीक्यूटिव हो जाएंगे। और अगर गवर्नर के विषय में और देखें तो ये हमारा पार्ट फोर में आएगा, यानी स्टेट एग्जीक्यूटिव किसमें आएगा आपका पार्ट फोर में। और इसमें अगर आर्टिकल 153 टू 167 गवर्नर के विषय में उनकी शक्ति, पावर, ये सब के बारे में डील करता है। और आर्टिकल 153 में स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है कि स्टेट का एक गवर्नर होगा। और ये जो हमारा स्टेट में गवर्नर है वो किस पे बेस्ड है? ये बेस्ड है कैनेडियन मॉडल पे। मीन्स हमारे जो स्टेट में गवर्नर है उसको लिया गया है कैनेडियन मॉडल के आधार पे। और इनका क्वालिफिकेशन क्या मेंशन किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन में? देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन में इनके विषय में केवल दो क्वालिफिकेशन को मेंशन किया गया है। वो दो क्वालिफिकेशन कौन-कौन से हैं? वो दो, दो क्वालिफिकेशन जाएंगे। पहला ये हो जाएगा कि उनको मस्ट है कि वो इंडिया के सिटीज़न हो, एंड सेकंड हो जाएगा कि ज़रूरी है कि वो 35 साल के एज को कंप्लीट कर लिए हो। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कन्वेंस, कन्वेंशनल क्वालिफिकेशन के बारे में भी कुछ बताया गया है। तो कन्वेंशनल क्वालिफिकेशन चला आ रहा है, उसमें फर्स्ट हो जाएगा शुड बी एन आउटसाइडर। इसका मतलब क्या हो जाएगा? देखिए, कोई भी स्टेट में सेम स्टेट के person as a governor work नहीं कर सकते, तो ज़रूरी है कि उस स्टेट के जो गवर्नर है वो किसी और स्टेट के हों। तो यहाँ पे ये है कि शुड बी एन आउटसाइडर, ये कन्वेंशन बना हुआ है, कन्वेंशन बना हुआ है। क्यों? क्योंकि देखिए, अगर सेम स्टेट के गवर्नर होंगे, सेम स्टेट के पर्सन होंगे, तो हो सकता है वो किसी स्टेट पार्टी के या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के इन्फ्लुएंस में आकर के वर्क करें। तो इसीलिए ये बनाया गया है कन्वेंशन कि वो किसी स्टेट के, मीन जैसे स्टेट का गवर्नर है उसके बाहर के रहें। एंड सेकेंड है हमारा appointment after consultation with the chief minister. तो उनका अपॉइंटमेंट भी कब होना चाहिए? चीफ मिनिस्टर से कंसल्ट करने के बाद। और देखिए तो उनका अपॉइंटमेंट करता कौन है?
इनका अपॉइंटमेंट कोई इलेक्टोरल कॉलेज के द्वारा नहीं होता है, जैसे कि हम लोग देखते हैं प्रेसिडेंट के मामले में। इनका अपॉइंटमेंट होता है प्रेसिडेंट के द्वारा। अब इसका कंडीशन अगर आप देखें तो कंडीशन हो जाएगा should not be a member of either house of parliament. उनको किसी भी पार्लियामेंट का हाउस का मेंबर नहीं होना चाहिए, उनको कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का पार्ट नहीं होना चाहिए, एंड उनको कोई एक ऑफिशियल रेसिडेंस मिलेगा जिसको हम लोग क्या कहते हैं, राजभवन। तो वो राजभवन में रहेंगे, उनका एक ऑफिशियल रेसिडेंस होगा और उनको जो भी इमोलूमेंट्स, अलाउंस एंड प्रिविलेज होगी वो सारा किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाएगा, पार्लियामेंट के द्वारा। और यहाँ पे ये भी मेंशन किया जाता है कि उनका जो टर्म ऑफ ऑफिस रहेगा उसके दरमियान उनको जो भी सैलरी अलाउंस दिया जाएगा उसको कम ना किया जाए, उसको डिमिनिश्ड ना किया जाए। एंड टर्म और टर्म ऑफ ऑफिस उनका पाँच साल का रहेगा। वो प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट के तौर पे काम करेंगे, यानी कि प्रेसिडेंट जब चाहें गवर्नर को वहाँ से हटा सकते हैं। एंड अगर उनको किसी भी टाइम पे रिज़ाइन करना हो, अपने पोस्ट से रिज़ाइन करना हो, तो वो रिज़ाइन करेंगे, अपना रेजिग्नेशन लेटर देंगे प्रेसिडेंट को। तो यहाँ पे देखिए प्रेसिडेंट के द्वारा इनका अपॉइंटमेंट किया जाता है एंड प्रेसिडेंट को ये अपना रेजिग्नेशन लेटर देते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इनके लिए कोई भी इलेक्टोरल कॉलेज नहीं होता है, जैसा कि प्रेसिडेंट के मामले में होता है। एंड uh, इनका जो भी अपॉइंटमेंट होगा, यानी प्रेसिडेंट कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि प्रेसिडेंट किसके अकॉर्डिंग वर्क करते हैं, पार्लियामेंट के अकॉर्डिंग। तो पार्लियामेंट जब चाहेगी प्रेसिडेंट को कह करके किसी स्टेट के गवर्नर को हटा सकती है। ऐसा इंडिया में हुआ भी है पास्ट में, हम सबको पता है। एंड अगर पावर एंड फंक्शंस के बारे में देखें तो गवर्नर का पावर एंड फंक्शंस क्या क्या होता है। इनका फर्स्ट देखिए पावर है एग्जीक्यूटिव के मामले में, लेजिस्लेटिव के मामले में, फाइनेंशियल पावर है कुछ, जुडिशियल पावर है कुछ। तो अगर एग्जीक्यूटिव पावर्स को देखें तो इनका काम होता है कि वो सीएम को अपॉइंट करेंगे और अदर मिनिस्टर्स को भी अपॉइंट करेंगे। अपॉइंटमेंट का मतलब क्या होता है, वहाँ पे सीएम किसको चुना जाता है, जो पार्टी मेजोरिटी में होती है वहाँ पे कह दिया, कहा जाता है कि ये हमारे सीएम होंगे और उसको जो भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होंगी उनके जो हेड होंगे वो सीएम कहलाते हैं। तो यहाँ पे जो सीएम चुने जाएंगे वो अपॉइंटमेंट होगा, वो भले ही इलेक्शन के थ्रू आते हैं लेकिन उनका जो फाइनल अपॉइंटमेंट होता है वो करते हैं गवर्नर। और किसी स्टेट में मान लेते हैं कि आ, कोई भी पार्टी मेजोरिटी में नहीं आती है और वहाँ पे सीएम का इलेक्शन करना हो तो वहाँ पे गवर्नर अपने अपने हिसाब से सीएम को चुन लेंगे एंड then वो सीएम को क्या चाहिए होगा कि वो छः महीने के अंदर किसी भी पार्टी का पार्टी का मेंबरशिप ले लें, पार्टी या तो फिर कह सकते हैं कि वो दोनों लेजिस्लेचर में किसी भी लेजिस्लेचर का मेंबरशिप ले लें। एंड यहाँ पे अगर किसी किसी स्टेट में ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर की ज़रूरत होती है तो वो भी गवर्नर पे डिपेंड करता है कि किसे ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर चुना जाए। तो यहाँ भी गवर्नर की अथॉरिटी आ जाती है। जस्ट लाइक आप कौन कौन से स्टेट में दे सकते हैं, उड़ीसा हो गया या झारखंड हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, ये सारे स्टेट में ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर होते हैं।
एंड स्टेट इलेक्शन कमिश्नर, जो भी स्टेट इलेक्शन कमिश्नर होंगे उनका भी चुनाव कौन करती है? गवर्नमेंट, गवर्नर। देन अगर लेजिस्लेटिव पावर के बारे में देखेंगे तो इनके पास पावर होता है कि वो स्टेट लेजिस्लेचर को समन कर सके, प्रोरोग कर सके या डिसॉल्व कर सके स्टेट असेंबली को। एंड जो भी वन बाई सिक्स मेंबर होते हैं स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में, उनका भी चुनाव कौन करती है? गवर्नर। जो ये ऑर्डिनेंस होता है गवर्नर पे डिपेंड करता है कि वो कभी कब अध्यादेश जारी करे, यानी कि वो अध्यादेश अपने मर्जी से भी जारी नहीं कर सकती। आर्टिकल 213 में ये प्रोवाइड किया गया है कि जब भी कोई एक स्टेट लेजिस्लेचर या दोनों स्टेट लेजिस्लेचर सेशन में ना हो तो वहाँ पे अध्यादेश जारी किया जा सकता है। एंड अगर फाइनेंशियल पावर को देखें तो यहाँ पे जो फाइव ईयर में फाइनेंशियल कमीशन का इस्टेब्लिशमेंट किया जाता है उसमें भी गवर्नर का पावर आ जाता है। एंड जुडिशियल पावर को देखें तो यहाँ पर पे कंसल्टेशन होता है प्रेसिडेंट का, मीन्स प्रेसिडेंट को प्रेसिडेंट कंसल्ट करते हैं गवर्नर से कि हाई कोर्ट के जजेस को अपॉइंट किस प्रकार किया जाए, मीन्स किसको हाई कोर्ट का जज अपॉइंट किया जाए। एंड अपॉइंटमेंट या हो गया, पोस्टिंग हो गया, प्रमोशन हो गया आफ्टर कंसल्टेशन, यानी कि जो भी हाई कोर्ट के जज होंगे उनका अपॉइंटमेंट भी होगा या तो फिर पोस्टिंग होगा या प्रमोशन होगा, वो सब में गवर्नर का कंसल्टेशन ज़रूरी होता है। एंड अगर वो चाहे तो pardon, reprieve, respite and remission ये भी कर सकते हैं, यानी कि अगर किसी को सज़ा दी गई है तो उसको क्षमा भी करने का अधिकार होता है इनके पास, सज़ा को कम करने का अधिकार भी होता है, पनिशमेंट को कम करने का भी अधिकार होता है, या फिर समाप्त करने का भी अधिकार होता है, या कुछ समय के लिए रोकने का भी अधिकार होता है। एंड अगर अदर पावर को देखें हम गवर्नर के तो उनके पास वीटो पावर होता है। अगर उनके पास कोई बिल आता है तो उनके पास ये वीटो पावर होता है कि उसको वो असेंट करे या ना ना असेंट करे। And then ordinance making power जो हम लोगों ने आर्टिकल 213 में देखा, एंड पार्डनिंग पावर यानी कि क्षमा करने का अधिकार। तो ये सारे पावर को हम लोगों ने ब्रीफ में समझा कि गवर्नर के पास क्या क्या पावर है, उनका इलेक्शन उनका चुनाव कैसे होता है। अगर क्वेश्चन में अगर कुछ कॉन्सेप्ट आता है तो हम लोग उसको भी देखते हुए चलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन। देखिए, डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप सब फर्स्ट में क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे, देन हम लोग उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। हमें स्टेटमेंट को देखना है एंड करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। तो अगर आप स्टेटमेंट को देखें तो फर्स्ट क्या है हमारा, the parliament by law may appoint the governor of state as administrator of an adjoining union territory. यहाँ पे ये स्टेटमेंट कह रहा है कि पार्लियामेंट लॉ के द्वारा किसी स्टेट में गवर्नर को अपॉइंट कर सकती है या तो फिर किसी उसके साथ जो जुड़ा हुआ यूनियन टेरिटरी है उसके लिए भी गवर्नर को अपॉइंट कर सकती है। एंड सेकंड स्टेटमेंट हमारा ये कह रहा है कि if a governor of state is appointed to act as administrator of adjoining union territory, he shall exercise his function as such administrator independently of his council of ministers. देखिए, अगर कोई गवर्नर है किसी स्टेट में और साथ ही साथ कोई जुड़े हुए यूनियन टेरिटरी का एज एन एडमिनिस्ट्रेटर वर्क कर रहा है तो वो इंडिपेंडेंटली वर्क करेंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से अलग हो करके। तो यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन है, आप सॉरी यहाँ पे हमारे पास दो स्टेटमेंट है एंड ऑप्शन हमारा ए में है ओनली वन, बी में हमारा ओनली टू, सी में वन एंड टू दोनों सही होंगे एंड डी में वन भी रॉन्ग है एंड सेकेंड भी रॉन्ग है। तो आप अपना ऑप्शन चूज़ कर लीजिए। देखिए यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। जो पार्लियामेंट होती है वो गवर्नर को अपॉइंट नहीं करती। हम लोगों ने देखा था इनका जो भी अपॉइंटमेंट होता है वो किसके द्वारा किया जाता है, प्रेसिडेंट के द्वारा। तो यहाँ पे जो अपॉइंटमेंट होगा वो होगा पार्लियामेंट के द्वारा नहीं होगा, यहाँ पे हो जाएगा प्रेसिडेंट। तो यहाँ पे ये रॉन्ग था एंड जो सेकंड स्टेटमेंट है वो हमारा करेक्ट है कि वो जो गवर्नर होते हैं यूनियन टेरिटरी में जो वर्क करेंगे वो अपने जो फर्स्ट स्टेट है उसके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से अलग हो करके वर्क करेंगे, यानी यूनियन टेरिटरी में वो इंडिपेंडेंटली वर्क करेंगे। तो हमारा स्टेटमेंट टू करेक्ट हो जाएगा, यानी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा option B. Question number two देखते हैं, स्टेटमेंट देखना है हमें, यहाँ भी करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट है हमारा, as regards legislative power the governor of state is not a part of the state legislature. जो गवर्नर ऑफ स्टेट होते हैं, लेजिस्लेटिव पावर को अगर देखें तो जो गवर्नर ऑफ स्टेट होंगे वो स्टेट लेजिस्लेचर के पार्ट नहीं होंगे। एंड सेकेंड हमारा स्टेटमेंट है, the governor of state has no emergency power to meet the situation arising from external aggregation. जो गवर्नर ऑफ स्टेट है उनके पास किसी भी तरह का इमरजेंसी पावर नहीं है अगर कोई एक्सटर्नल एग्रीगेशन का सिचुएशन आ जाता है तो। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास टू स्टेटमेंट्स हैं, तो आपको बताना है कौन करेक्ट है कौन सा इनकरेक्ट है। चूज योर करेक्ट ऑप्शन। देखिए अगर आप फर्स्ट स्टेटमेंट को देखेंगे ध्यान से तो हमें ये समझ में आएगा कि गवर्नर के बारे में हम लोगों ने क्या देखा था, ये स्टेट लेजिस्लेचर के पार्ट होते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर के पार्ट होते हैं। देखिए हम लोगों ने यहाँ डिस्कस किया था कि स्टेट एग्जीक्यूटिव के चार पार्ट होते हैं, chief minister, governor, council of minister, advocate general. तो गवर्नर क्या होते हैं, वो इंटीग्रल पार्ट होते हैं स्टेट लेजिस्लेचर के। तो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट तो इनकरेक्ट हो जाएगा। एंड सेकंड हमारा देखिए यहाँ पे no emergency power to meet situation arising from external aggregation. External aggregation मतलब किसी दूसरे देश के द्वारा आया गया कुछ वॉर का सिचुएशन या एग्रीगेशन, वैसा सिचुएशन। तो यहाँ पे गवर्नर का कोई स्पेसिफिक रोल कैसे हो सकता है, क्योंकि आप जानेंगे हम लोग जब यहाँ, यहाँ जानते हैं कि हर एक स्टेट के पास गवर्नर होंगे तो हर एक गवर्नर अपने हिसाब से कैसे वहाँ पे अपने पावर को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जितना भी पावर अथॉरिटी हो जाता है वो किसका हो जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का। तो यहाँ पे no emergency power to meet the situation, यानी कि गवर्नर के पास कोई भी इमरजेंसी पावर नहीं होती है। तो यहाँ हमारा स्टेटमेंट टू करेक्ट हो जाएगा। जो एक्सटर्नल एग्रीगेशन से रिलेटेड पावर है वो किसके पास है, प्रेसिडेंट के पास, एंड अकॉर्डिंग टू पार्लियामेंट वो वर्क करते हैं। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं question number three, consider the following statement with respect to the power of governor of state and choose your correct option. आपको बताना है कि जो गवर्नर का पावर होता है स्टेट के रिस्पेक्ट में, उसमें से कौन कौन सा यहाँ पे स्टेटमेंट जो दिया हुआ है वो करेक्ट है। फर्स्ट हमारा statement, the governor can summon, prorogue and dissolve the state assembly. Governor के पास पावर होता है कि वो स्टेट असेंबली को बुला भी सकती है, डिसॉल्व भी कर सकती है या प्रोरोग भी कर सकती है, यानी कि स्थगित भी कर सकती है। दूसरा हमारा ये है, the governor can adjourn the sitting of state assembly, means कि कुछ समय के लिए गवर्नर एडजर्न कर सकती है, स्थगित कर सकती है स्टेट असेंबली के सिटिंग को। एंड नेक्स्ट हमारा हो जाएगा the governor address the first session of the legislative assembly after election. जो गवर्नर है हर एक इलेक्शन के बाद स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को एड्रेस करती है। एंड फोर है हमारा the governor का house to lay annual budget in the state assembly. देखिए यहाँ पे जो एनुअल बजट होता है स्टेट असेंबली में कौन प्रेजेंट करते हैं? गवर्नर। देन अगर आप ध्यान से देखेंगे जिस तरह का हमारा पार्लियामेंट के पास पावर होता है आ, उसी के almost same same state legislature के पास होता है सारा कुछ। तो स्टेट असेंबली में क्या होगा, समन प्रोरोग डिसॉल्व करने का अधिकार जिस प्रकार से प्रेसिडेंट का होता है सेम उसी प्रकार से गवर्नर के पास भी होता है कि स्टेट असेंबली को समन कर सके, आ, बुला सके या फिर प्रोरोग कर सके या तो फिर डिसॉल्व कर सके। तो हमारा स्टेटमेंट वन तो करेक्ट हो जाएगा। एंड सेकंड आप देखेंगे तो governor can adjourn the sitting of the state assembly. तो अगर आप यहाँ से ध्यान से देखेंगे एडजर्न करने का अधिकार किसके हो, किसके पास होता है, यानी कि कुछ समय के लिए स्थगित करने का अधिकार किसके पास होता है। अगर पार्लियामेंट में देखें तो पार्लियामेंट के पास तो नहीं होता, वहाँ पे स्पीकर के पास होता है या प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास होता है एडजर्न करने का अधिकार। तो यहाँ भी गवर्नर के पास कैसे हो सकता है, यहाँ भी एडजर्न करने का अधिकार किसके पास हो जाएगा, प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास। तो स्टेटमेंट टू हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ गवर्नर आपका दिया हुआ है। तो स्टेटमेंट टू को आप जैसे ही इनकरेक्ट करेंगे आपका statement sorry option A C and D आपका एलिमिनेट हो जाएगा। देन कट करने के बाद या एलिमिनेट करने के बाद हमारे पास ऑप्शन कौन सा करके बचता है, ऑप्शन बी। तो यहाँ करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा B one three and four. Third भी हमारा करेक्ट है क्योंकि फर्स्ट सेशन के बाद जिस प्रकार से पार्लियामेंट में स्टे सेंट्रल असेंबली को यानी कि जो लोकसभा उसको एड्रेस करते हैं गवर्नर, उसी प्रकार से स्टेट में भी लेजिस्लेटिव असेंबली को एड्रेस करते हैं। देन फोर्थ भी करेक्ट हमारा एनुअल बजट कौन ले करता है, यानी कौन ला, किस पार्लियामेंट के समक्ष रखता है, सॉरी लोकसभा के समक्ष रखता है, जिस प्रकार से प्रेसिडेंट रखते हैं उसी प्रकार से यहाँ स्टेट असेंबली में गवर्नर रखते हैं। तो हमारा स्टेटमेंट फोर भी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। इसमें हम स्टेटमेंट को देखना है, करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। स्टेटमेंट हमारा फर्स्ट क्या है, there is a bar to selection of a governor of state from amongst member of the legislature of the state. देखिए यहाँ पे ये कह रहा है कि जो गवर्नर का सिलेक्शन होता है उसके लिए एक बार होती है, मीन्स उसके लिए एक मेंबर हो, कुछ कमेटी की तरह होते हैं, बार यानी कि कुछ लोगों का समूह होता है वहाँ पे, जो कि स्टेट के जो मेंबर होते हैं लेजिस्लेचर के, उसी के बीच में से किसी एक गवर्नर को चूज़ कर लिया जाता है। तो हम लोगों ने क्या पढ़ा यहाँ पे, सारा का सारा पावर किसके पास है, प्रेसिडेंट के पास। वो किसी को भी चाहे तो गवर्नर बना सकते हैं। तो यहाँ पे किसी बार के बारे में तो बात की नहीं गई थी, तो स्टेटमेंट वन हमारे यहाँ पे इनकरेक्ट हो जाएगा। जैसे आप स्टेटमेंट वन को इनकरेक्ट करते हैं आपके पास आपका करेक्ट ऑप्शन बच जाएगा।
ऑप्शन ए कट जाएगा, बी कट जाएगा, डी कट जाएगा। देन हमारे पास ऑप्शन कौन कौन सा करेक्ट बचेगा, यानी ऑप्शन कौन बच रहा है, केवल और केवल सी। तो इसी प्रकार से आप एलिमिनेशन मेथड से फाइनली UPSC का भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, उसमें भी आपको इसी प्रकार का स्टेटमेंट दिया जाता है और ऑप्शन दिया जाता है। तो ये सारा एलिमिनेशन टेक्निक है, हमें क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ ही समझ में आएगा। सेकेंड हमारा करेक्ट है, the original plan is in the draft constitution in India was had to have an elected governor, but in the constitution assembly it was replaced by method appointment of the by the president of India. देखिए ओरिजिनली ये ड्राफ्ट किया गया था कि जो भी गवर्नर होंगे उनको इलेक्ट किया जाएगा। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली था, वहाँ पे ये कहा गया था कि उनको ड्राफ्ट कि इलेक्ट किया जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने ये, ये, ये कहा कि इनका इलेक्शन होगा या अपॉइंटमेंट होगा वो कौन करेंगे, प्रेसिडेंट। एंड थर्ड है हमारा द मेथड ऑफ अपॉइंटमेंट, जो गवर्नर का मेथड ऑफ अपॉइंटमेंट है of a state by the president of India is repugnant to the prevailing practice in the federal system of the United States of America and Australia. तो जो गवर्नर ऑफ स्टेट है बाय द प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट के द्वारा जिस तरह से गवर्नर ऑफ स्टेट का चुनाव होता है वो किस प्रकार से हो रहा है, जैसा कि federal system of United State of America और ऑस्ट्रेलिया में किया जाता है उस प्रकार से। तो यहाँ पे हमारा स्टेटमेंट सी भी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मेथड ऑफ अपॉइंटमेंट की बात की जा रही है और हम लोगों ने क्या डिस्कस किया, कैनेडियन सिस्टम पर आधारित है, यानी कि गवर्नर होगा स्टेट पे वो आपका कनाडा से लिया गया, लेकिन मेथड ऑफ अपॉइंटमेंट है वो कैसा है यहाँ पे स्टेट ऑफ अमेरिका के जैसा और ऑस्ट्रेलिया के जैसा। फिफ्थ देखते हैं हमारा, which of the following statement is not correct. कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट नहीं है। देखिए यहाँ पे बड़े बड़े से स्टेटमेंट दिए हुए हैं, ये आपका टाइम टेकिंग स्टेटमेंट होता है, बट ऐसे स्टेटमेंट को केवल एक ऐसा लिंक ढूंढना होता है कि आप तुरंत यहाँ से स्टेटमेंट को, करेक्ट स्टेटमेंट को चूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपसे नॉट पूछा है, तो पढ़ेंगे हम लोग। फर्स्ट स्टेटमेंट है the governor can issue ordinance when the legislative assembly is not in session और only when two houses are not in session. तो जो गवर्नर है वो ऑर्डिनेंस को इशू कब कब कर सकती है, जब लेजिस्लेटिव असेंबली सेशन में नहीं रहेगी या तो फिर दोनों का दोनों हाउस सेशन में नहीं रहेगा, यानी legislative assembly plus legislative council. B हमारा है the governor can at his discretion issue the ordinance whether the assembly is in session और नॉट. अगर असेंबली सेशन में रहती है और नहीं भी रहती है तो गवर्नर के पास पावर है कि वो ऑर्डिनेंस को इशू कर सकते हैं। सेकंड हमारा ये कह रहा है। थर्ड हमारा the governor must be satisfied that such circumstances exist which render it necessary for him to take immediate action. देखिए गवर्नर के पास ये सेटिस्फाइड होना चाहिए कि कोई भी ऐसा सिचुएशन है जब को जब उनको इमीडिएट एक्शन लेना पड़े। देन डी हमारा the governor ordinance shall have the same force and effect as an act of the legislature. जो ऑर्डिनेंस होता है उसके पास सेम फोर्स और इफेक्ट होता है जैसा कि स्टेट के एक्ट के तहत होता है, यानी लेजिस्लेचर के एक्ट के तहत होता है। तो हमारा यह फोर्थ का फोर हो, यहाँ जो हमारा फोर्थ सॉरी यहाँ पे जो हमारा फोर ऑप्शंस है वो सारा किससे रिलेटेड है? Ordinance making power of governor. तो यहाँ पे हमारा आर्टिकल 213 में डील किया गया है इसके बारे में। तो जो पावर होता है ऑर्डिनेंस मेकिंग वो कब कब आता है? जब लेजिस्लेटिव का कोई एक असेंबली यानी कि लेजिस्लेटिव असेंबली या तो फिर लेजिस्लेटिव काउंसिल दोनों में से कोई एक सेशन में ना रहे या दोनों के दोनों सेशन में ना रहे। तो देखिए यहाँ पे अगर लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात करें तो हर एक स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल तो है नहीं, तो यहाँ पे स्पेसिफिकली किसको मेंशन किया गया? लेजिस्लेटिव असेंबली को। तो यहाँ पे अगर लेजिस्लेटिव असेंबली हाउस में यानी वर्क में सेशन में ना रहती हो या तो फिर लेजिस्लेटिव काउंसिल सेशन में ना रहती हो या तो फिर दोनों सेशन में ना रहते हो, तो यहाँ पे ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर आ जाता है गवर्नर का। देन तो ये हमारा ए तो करेक्ट हो जाएगा, तो बी हमारा यहाँ पे आप अगर ए को करेक्ट मानते हो तो बी हमारा ऐसे ही इनकरेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है कि whether the assembly is not in session, in session और नॉट, असेंबली सेशन में रहे या ना रहे गवर्नर अपने डिस्क्रिप्शन से ऑर्डिनेंस को इशू कर सकते हैं। तो हमारा बी ऑप्शन यहाँ पे नॉट करेक्ट हो जाएगा। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 6, when a bill passed by the state legislature attempts to take away the power of high court and is presented before the governor for his assent, he, देखिए जब भी बिल पास कर दिया जाता है स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा, अ, पावर ऑफ हाई कोर्ट को लेने के लिए, यानी कि हाई कोर्ट के पावर को कम करने के लिए और उसको गवर्नर के समक्ष रखा जाता है, तो गवर्नर को क्या, वहाँ पे गवर्नर कौन-कौन सा एक्शन कर सकते हैं। फर्स्ट हमारा may give his assent, B हमारा may withhold his assent, C हमारा is bound to return the bill for reconsideration, D हमारा it bound to reserve the bill for the consideration of the president. देखिए हाई कोर्ट का जो पावर होता है वो कौन डिसाइड करती है? सेंट्रल पार्लियामेंट, यानी कि हमारी जो पार्लियामेंट है वो डिसाइड करती है। तो अगर उनका पावर को कम करना हो, हटाना हो, तो वो भी कौन डिसाइड करेगी? सेंट्रल गवर्नमेंट। तो यहाँ पे गवर्नर का वर्क केवल इतना होता है, अगर स्टेट लेजिस्लेचर चाहे हाई कोर्ट का पावर को कम करना तो वहाँ पे गवर्नर अपना असेंट तो दे नहीं सकते हैं, लेकिन उनके पास ये पावर होता है कि वो उस बिल को रिजर्व करे किसके लिए? रिकंसिडर मीन्स प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए। तो यहाँ हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे कुछ कुछ और मैं, आ, कुछ कुछ और बातें हैं जिसके तहत गवर्नर को ये चाहिए कि वो कंसिडरेशन ऑफ प्रेसिडेंट के लिए बिल को रिजर्व रखें। कुछ पावर्स उसमें आ जाएंगे, जैसे कि against the provision of the constitution means state legislature अगर किसी प्रोविज़न को बनाती है जो कॉन्स्टिट्यूशन अगेंस्ट हो, या तो फिर वो डी पी एस पी के अगेंस्ट हो, या फिर वो अगेंस्ट हो जैसे कोई लार्ज पब्लिक इंटरेस्ट के अगेंस्ट हो, तो इन सारे कुछ कुछ बातें आ जाती हैं जिसमें कि गवर्नर को चाहिए कि वो बिल को कंसिडरेशन के लिए रखें प्रेसिडेंट के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following are functions to which the scope of discretionary power of the governor is limited means कौन कौन सा फ़ंक्शन है या स्कोप है जिसमें डिस्क्रिशनरी पावर ऑफ़ गवर्नर ये लिमिटेड हो जाता है? मीन्स गवर्नर का जो डिस्क्रिशनरी पावर है वो लिमिट में आ जाता है। तो फ़र्स्ट हमारा the appointment of the chief minister means chief minister के अपॉइंटमेंट में। सेकेंड हमारा the dismissal of the ministry ministry के डिसमिसल में। थर्ड है हमारा the dissolution of the legislative assembly and fourth हमारा असेंट ऑफ़ द बिल तो देखिए यहाँ पे गवर्नर का पावर तो असेंट ऑफ़ बिल में तो रहेगा ही है यहाँ पे। तो डी तो हमारा, यानी स्टेटमेंट फोर तो हमारा करेक्ट है। तो यहाँ पे आपसे क्या पूछ रहा है? लिमिट करना। लिमिट कौन करता है? फोर में उनका पावर तो अपना लिमिट अनलिमिटेड है। मीन्स वो असेंट दे भी सकते हैं बिल को और नहीं भी दे सकते हो। तो आप अगर फोर को एलिमिनेट करेंगे तो हमारा करेक्ट ऑप्शन आप मिल जाएगा। यानी स्टेटमेंट वन टू थ्री इसमें गवर्नर के पास कुछ ना कुछ लिमिटेड पावर है। अपॉइंटमेंट हो या फिर डिसमिसल ऑफ़ मिनिस्ट्री का या डिसोल्यूशन ऑफ़ लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि चीफ मिनिस्टर को चुनना हो तो जो मेजोरिटी में पार्टी आती है, उन, उनके उनके अंडर से किसी मेंबर को चुनना होता है, वो भी वही लोग डिसाइड करते हैं। एंड देन गवर्नर जो है वो केवल अपॉइंट करते हैं। और अगर मेजोरिटी ना मिले, तब जा कर के गवर्नर अपनी मर्ज़ी से किसी को अपॉइंट कर सकते हैं as a chief minister but उनको भी छः माह छः महीने के अंदर मेंबरशिप ले लेना होता है किसी एक हाउस का। सेकेंड हमारा dismissal of the minister minister के डिसमिसल मिनिस्ट्री के डिसमिसल में, यानी मिनिस्ट्री के डिसमिसल कब होगा? मिनिस्ट्री को कब ख़त्म किया जाएगा? यानी जब उनके against no confidence motion pass हो जाए, ये सब कुछ कुछ केसेस हो जाते हैं तो गवर्नर पे डिपेंड नहीं करता है कब डिसमिस कर दें। एंड जो डिसोल्यूशन होता है लेजिस्लेटिव असेंबली का, उसमें भी क्या होता है, वहाँ पे भी नो कॉन्फिडेंस मोशन पास की जाती है against the majority majority party या फिर कोएलिशन तो यहाँ भी गवर्नर का पावर अनलिमिटेड नहीं है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A question number eight देखते हैं असर्शन एंड रीजन दिया गया है इसमें हमारा। देखिए, इसमें मैंने बहुत बार डील किया है असर्शन और रीजन को सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका है, आप जब रीजन को पढ़ते हैं, उसके बाद बिकाउज वर्ड को यूज़ करें देन आप असर्शन को पढ़ें। तो आपको समझ में आ जाएगा दोनों एक दूसरे से रिलेट है या नहीं। लेकिन अगर आपको दोनों में से कोई भी स्टेटमेंट इनकरेक्ट लगता है तो आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको ये करना है, दोनों अगर करेक्ट है देन आपको बिकाउज वर्ड का यूज़ करना और देखना दोनों रिलेटेड है या नहीं। फ़र्स्ट असर्शन हमारा क्या है? According to the constitution of India the same person can not function as the governor of two or more state at the same time. Constitution of India के अकॉर्डिंग जो सेम पर्सन है, वो फ़ंक्शन नहीं कर सकते हैं as a governor of state एक ही समय में। मीन्स दो से अधिक स्टेट के लिए एक ही समय में वो फ़ंक्शन नहीं कर सकते। रीज़न है हमारा Article 153 of the constitution state that there shall be governor for each state. Article एक सौ तिरपन में की मेंशन किया गया है कि हर एक स्टेट का एक गवर्नर होगा। तो रीज़न तो हमारा करेक्ट है, तो ऑप्शन सी हमारा एलिमिनेट हो जाएगा, क्योंकि 153 में हम लोगों ने पढ़ा भी था कि हर एक स्टेट के गवर्नर होने चाहिए। देन अगर आप वन को देखेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन में स्टार्टिंग में ये मेंशन नहीं किया गया था कि कॉन्स्टिट्यूशन में ये मेंशन नहीं था कि एक ही स्टेट मतलब एक ही पर्सन दो और दो से अधिक स्टेट के लिए गवर्नर रह सकते हैं। लेकिन जो हमारा सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया था 1956 में, उसमें ये बताया गया था कि जो एक पर्सन है, एक गवर्नर है, वो एक से अधिक राज्य के लिए काम कर सकते हैं। तो ये तो हमारा करेक्ट है, कैन नॉट फंक्शन, तो ये तो हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे कैन नॉट लिखा हुआ है। जबकि सेवन्थ अमेंडमेंट एक्ट में ये प्रूफ मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में ये मेंशन कर दिया गया कि वो फंक्शन कर सकते हैं दो से अधिक राज्यों के लिए। तो हमारा यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा option D, A is false and R is true, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में सेम पर्सन एक से अधिक राज्य के लिए काम कर सकते हैं, ये मेंशन कर दिया गया सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। The de jure head of the state government is the de jure head जो स्टेट गवर्नमेंट के होंगे वो कौन होंगे? तो यहाँ पे हम लोगों ने मेंशन किया जो नॉमिनल हेड कौन होता है आपके, यानी जो रियल हेड नहीं होंगे उनको कहते हैं डी ज्यूरी हेड, यानी कि केवल एक हेड आपके, तो वो कौन हो जाएंगे यहाँ पे? चीफ मिनिस्टर तो हमारे रियल हेड होते हैं, लॉ मिनिस्ट्री तो यहाँ पे आएगी नहीं, होम मिनिस्टर भी ऑफ द स्टेट भी नहीं होगा, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, हमें स्टेटमेंट देखना और इसमें भी करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। The governor of state has the power to appoint, जो गवर्नर ऑफ स्टेट होते हैं उनके पास पावर होता है अपॉइंट करने का। फर्स्ट है जजेस of the high court, second हमारा member of the state public service commission, three है हमारा member of the state finance commission and fourth हमारा द अकाउंटेंट जनरल। तो देखिए जो गवर्नर ऑफ स्टेट होते हैं उनके पास पावर होता है किसी किसी अपॉइंट करने का। फर्स्ट हमारा जो हो जाएगा जजेस ऑफ हाई कोर्ट, इसमें किसका अथॉरिटी होता है, अपॉइंटमेंट कौन करते हैं इसमें, हमारे प्रेसिडेंट के द्वारा होता है। तो फर्स्ट तो हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा। तो फर्स्ट आप जैसे ही एलिमिनेट करते हैं आपको पता चल जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, A eliminate, C eliminate and D eliminate. Then हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी टू एंड थ्री। तो member of state public service commission हो गया, या तो फिर member of state finance commission, अभी हम लोगों ने डील किया था, ये फाइनेंशियल पावर होता है गवर्नर, गवर्नर का। तो हमारा टू एंड थ्री करेक्ट हो जाएगा। और दो जो अकाउंटेंट जनरल होते हैं वो तो स्टेट एग्जीक्यूटिव के मेंबर होते हैं, तो इनका भी अपॉइंटमेंट गवर्नर नहीं करती है।
So this is the end of today's discussion. Hope you like it. Stay connected, stay safe. Thank you, thank you very much.